Hey guys, welcome back to my channel. आज अपन करेंगे Hyundai की i10 Nios का अस्टा वेरिएंट का डिटेल रिव्यू। क्या आपको लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, सब अच्छे से देखेंगे, स्पेस वगैरह सब चीज़, Features एंड ऑल। तो वीडियो में बने रहे लास्ट तक एंड उसके बाद प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा एंड उसके बाद please press the bell icon. तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ये i10 nios का अस्टा वेरिएंट है। अस्टा वेरिएंट का प्राइस है 7.42 lakhs Ex Showroom. ये फोर ट्रिम्स में आपको अवेलेबल है, Era, Magna, Sports and Asta variant जो आप देख रहे हैं। ये आपको ऑटोमेटिक एंड मैनुअल ट्रांसमिशन दोनों के साथ आती है। इसके एलॉय आपको 15 इंच के मिलते हैं, 175/60 टायर साइज एंड आपको फ्रंट में प्रोजेक्टर हेडलाइट्स मिल जाती हैं with connected LED DRL and वहाँ इंडिकेटर भी एंड नीचे प्रोजेक्टर फॉग लैंप्स भी आपको देखने को मिलते हैं। देखिए फ्रंट में बैजिंग Hyundai की एंड नीचे ग्रिल भी सिल्वर फिनिश के साथ है, तो ये भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है। इसकी जब DRL on होती है, LED DRL जो मिलती है आपको, काफ़ी अच्छी लगती है कार सामने से। फ्रंट लुक इसका काफ़ी अच्छा है, पर्सनली मुझे पसंद है। एंड आप देख सकते हैं इसका साइड लुक। ये NA petrol बारह सीसी का इंजन है, तो ये आपको 20.7 का क्लेम करती है माइलेज। यहाँ भी i10 की बैजिंग मिल जाती है आपको। ऊपर shark fin antenna with roof rails, पीछे स्टॉप लैंप एंड आपको ड्राइवर साइड पे रिक्वेस्ट सेंसर भी देखने को मिलता है, ये देखिए। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है because price भी वैसा ही ले रहे हैं Hyundai वाले। ये देखिए कुछ इसका इंटीरियर इस तरीके का दिखता है। इसमें आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिल जाती है, लेदर नहीं मिलती है एक्स्ट्रा वेरिएंट में, साढ़े आठ लाख रुपए दे के। एंड सीट एडजस्टेबल है। ये इसका इंटीरियर सेमी डिजिटल आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है एंड ये आपको 8 इंच के इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाते हैं। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के साथ मिलता है, 5 स्पीड ट्रांसमिशन के साथ, पुश स्टार्ट स्टॉप बटन भी मिल जाती है आपको। ये एसी वेंट कर लो। एंड अगर अपन सेफ्टी Features की बात करें तो 2 एयर बैग मिलते हैं सामने पैसेंजर एंड ड्राइवर के लिए and EBD plus ABS आपको सेफ्टी Features मिल जाते हैं इसमें। इसका रियर स्पेस देखते हैं अपन। इसका रियर स्पेस डिसेंट साइज का है, आप देख सकते हैं अंदर थाई सपोर्ट भी डिसेंट है। इसमें आपको आर्म रेस्ट देखने को नहीं मिलता, बट ये एडजस्टेबल हेड रेस्ट मिल जाता है आपको। रियर एसी वेंट मिल जाता है एंड आपको नॉर्मल चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है। इसका फ्लोर फ्लैट नहीं है, हम्प है बीच में। इसमें भी आपको हार्ड प्लास्टिक दिया गया है। एटलीस्ट यहाँ सॉफ्ट मटेरियल यूज़ करना था because ये कंफर्टेबल नहीं रहेगा हाथ रखने में। जब आप साढ़े आठ लाख रुपए दे रहे हैं तो यहाँ थोड़ा सॉफ्ट मटेरियल यूज़ करना था एक, एक डोर पे जहाँ आप हाथ रखते हैं। अब देखिएगा इसका थर्ड साउंड कैसा आता है, आपने सुना ही होगा।
इंटीरियर में आपको ये सेमी डिजिटल आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जिसमें आपको डोर हज़ार वार्निंग्स भी दिखाता है एंड स्पीड भी इसमें डिजिटल आपको दिखाता है। तो ये तो हो गई इसकी बात। अब चलते हैं इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करते हैं, वो मिलता है आपको एट इंच का। एंड इसका मैं टच रिस्पॉन्स आपको दिखाऊं तो देखिए आप, ये क्वालिटी Hyundai प्रोवाइड करता है जो कि मुझे काफ़ी पसंद है। इसके जो टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह रहते हैं बहुत सही रहते हैं एंड इसका इंजन रिफाइनमेंट काफ़ी अच्छा रहता है। मारुति से कंपेयर नहीं करूँगा बट Hyundai सेकंड नंबर पे आएगा अगर मारुति से कंपेयर करूँगा तो। इसमें आपको reverse parking camera with sensors मिल जाता है एंड इसमें आपको फोर स्पीकर्स मिलते हैं। इसमें Android Auto and Apple CarPlay आपको दोनों मिलता है ये एट इंच के इंफोटेनमेंट सिस्टम में। तो इसके ऑडियो सिस्टम की साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी तो नहीं है, डिसेंट है। अगर मैं इंजन्स की बात करूँ, क्या क्या इंजन्स आपको मिलते हैं Grand i10 Nios में, तो एक डीजल इंजन मिलता है आपको, दो पेट्रोल इंजन मिलते हैं जिसमें एक टर्बो चार्ज्ड है, एक नेचुरली एस्पिरेटेड है एंड आपको इसमें सीएनजी भी ऑफर किया जाता है। तो डीजल इंजन इसमें आपको 1186 सीसी का मिलता है, पेट्रोल इंजन आपको इसमें 1197 सीसी का मिलता है एंड जो इस पर टर्बो चार्ज आपको पेट्रोल इंजन मिलता है वो 998 सीसी का मिलता है एंड सीएनजी आपको 1197 सीसी में मिलता है। एंड अगर मैं डीजल इंजन के पावर आउटपुट की बात करूं तो 74 bhp का आपको डीजल इंजन मिलता है, 26.2 kmpl का माइलेज क्लेम करता है डीजल इंजन एंड इसमें मैक्सिमम टॉर्क आपको 190 Nm का मिलता है एंड इसमें सिटी माइलेज जो कंपनी क्लेम करती है वो 19.4 का है, which is quite good. And fuel tank capacity की बात करूँ तो 37 लीटर्स आपको सभी इंजन्स में देखने को मिलेगा। 260 लीटर्स का आपको बूट स्पेस मिलता है। और अगर मैं NA petrol engine की बात करूं तो इसमें 1.2 लीटर आपको कापा इंजन मिलता है जो कि 1197 सीसी का है एंड इसमें मैक्सिमम पावर आपको 82 bhp का मिलता है, 113 Nm का टॉर्क है इसका maximum and number of cylinders 4 जो कि आपको काफ़ी अच्छे रिफाइनमेंट देते हैं एंड स्मूथ ड्राइविंग मिलती है आपको। एंड now अब लास्ट में टर्बो चार्ज्ड पेट्रोल इंजन की बात करते हैं। वन लीटर आपको टर्बो जीडीआई पेट्रोल इंजन मिलता है। डिस्प्लेसमेंट इसका आप देख सकते हैं डबल नाइन एट सी का है। Maximum power hundred horse power which is equal to braking horse power ninety eight point six three and इसका मैक्सिमम टॉर्क है 171 एनएम का टॉर्क है। नंबर ऑफ सिलेंडर थ्री, थोड़ी रिफाइनमेंट कम रहती है बट इंजन काफ़ी पावरफुल है जो कि 10 सेकेंड्स के अंडर पे जीरो टू हंड्रेड स्प्रिंट कर लेता है। तो अब बात आती है आपको ये कार लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। अगर आप कार एंथुजियास्ट हैं, अगर आपको बहुत परफॉर्मेंस ओरिएंटेड कार चाहिए तो आप पोलो टी एस आई देख सकते हैं एंड इसका one litre turbocharge petrol engine देख सकते हैं। बट अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो आपको पोलो में ज़्यादा बेटर मिलेगी एंड अगर आप नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन देख रहे हैं तो आप रिफाइनमेंट अगर थोड़ी सी अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं थोड़ा सा वाइब्रेशन, तो आप Tiago में जाइए because वो फोर स्टार रेटेड कार है एंड वो काफ़ी बेटर है इससे। So guys thank you so much for watching. Subscribe करिएगा मेरे चैनल को और उसके बाद please press the bell icon.